Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन, आप सभी की Social Science एजुकेटर। आज के इस सेशन में लेके आई हूँ क्लास 10th की सामाजिक विज्ञान में राजनीति विज्ञान यानी कि Political Science के चैप्टर नंबर 1 सत्ता की साझेदारी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर। जी हाँ, इसके पहले हम ये चैप्टर कई सारे पार्ट्स में पढ़ चुके हैं, इसके NCERT solutions, multiple choice question भी कर चुके हैं। अब आज बारी आती है हमारे फॉर्मेट के अनुसार मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर की। तो सभी रेडी है ना? चलिए तो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज्यादा से ज्यादा आज के सेशन को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास 6 से लेके क्लास 12 तक के सारे courses free of cost, high quality education के साथ, फुली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ। जी हाँ, अगर आपको ई बुक्स और नोट्स की भी आवश्यकता है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक दी गई है, फटाफट से जाइए और वहां से प्राप्त कर लीजिए। ऑल राइट, और मैग्नेट ब्रेन्स आपके लिए टॉप कोर्सेज अवेलेबल कराता है, हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम दोनों मीडियम में। जी हाँ, cbse बोर्ड के साथ साथ mp board, UP board, bihar board, Delhi board, Rajasthan board के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है। साथ ही साथ उन सारे स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है जहां पर NCERT का पैटर्न फॉलो होता है, क्योंकि हम पढ़ाते हैं आपको NCERT से। तो इतनी सारी अच्छी बातों के साथ और आपके लाइक शेयर के साथ शुरू करते हैं आज का ये सेशन, जो कि है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर को हम कैसे सॉल्व करेंगे? भाई NCERT सॉल्यूशंस भी हो गए, उसमें इतने सारे क्वेश्चन हमने करे, 30 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हमने करे हैं। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या चीज है, तो देखो भाई किस फॉर्मेट में अपन इसको करने वाले हैं। सबसे पहले हम करेंगे इसके अति लघुत्तरीय प्रश्नोत्तर, फिर हम करेंगे इसके लघुत्तरीय प्रश्नोत्तर और उसके बाद हम करेंगे इसके दीर्घोत्तरीय प्रश्नोत्तर। तो अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय, इस फॉर्मेट में आज के सारे क्वेश्चन आंसर हम सॉल्व करने वाले हैं। अति लघुत्तरीय में 10 करेंगे, लघुत्तरीय में 5 करेंगे और दीर्घोत्तरीय में 5 क्वेश्चन करेंगे। ऑल राइट, क्लियर है यहां तक की बात? चलिए तो एक बार फिर से लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, सभी को बुला लीजिए कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर का session magnet brains Hindi medium पर Social Science का, Political Science का चालू हो चुका है। जल्दी से आ जाओ सभी भाई, क्लास 10th की बात है, बोर्ड एग्जाम की बात है, एक भी सेशन चूकना नहीं चाहिए, एक भी सवाल चूकना नहीं चाहिए। चलिए तो शुरू करते हैं।
और सारे क्वेश्चन के आंसर कौन देगा? आप देंगे भाई। क्यों आप क्यों देंगे? आप बोलोगे कि भाई मैम आप पढ़ाने वाली हो, हम क्यों देंगे? तो भाई मैम सब कुछ पढ़ा चुकी हैं आपको, पूरा चैप्टर पढ़ा दिया मैंने, चार से पांच पार्ट में चैप्टर पढ़ा दिया, NCERT सॉल्यूशन करा दिए, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करा दिए, इतना सब कुछ पढ़ लिया, तो अब तो भैया छोटे मोटे क्वेश्चन आंसर की बात है, ये आंसर तो आप दे ही देंगे। चलिए, तो जितने भी शॉर्ट आंसर है, वेरी शॉर्ट आंसर है, उसके तो आप दे ही सकते हैं, ठीक है। और लॉन्ग आंसर है उसको कुछ कुछ पॉइंट्स में, वर्ड्स में आप लिख के बता सकते हैं, ताकि मुझे ये पता लगे कि हाँ भाई इसके बारे में आपको नॉलेज है, ये टॉपिक आपको आता है, इस सवाल का आंसर आपको आता है, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात आती है अति लघुत्तरीय प्रश्नों की, ठीक है, वेरी शॉर्ट आंसर, जिनका आंसर कितने में लिखना होता है भाई, एक शब्द में भी लिख सकते हैं, जैसे क्वेश्चन की डिमांड रही, ठीक है, एक लाइन में भी, डेढ़ लाइन में भी, मैक्सिमम दो लाइन में, इससे ज्यादा आंसर अति लघुत्तरीय का नहीं लिखना है। तो सवाल क्या है, विभिन्न सामाजिक समूहों के बीच सत्ता की साझेदारी का एक उदाहरण दें। विभिन्न सामाजिक समूहों के बीच में सत्ता की साझेदारी का एक उदाहरण बताइए। बताओ भाई जल्दी से एक एग्जाम्पल बता दो, सामाजिक समूहों के बीच, सोशल ग्रुप के बीच सत्ता की साझेदारी का एक एग्जाम्पल आपको बताना है। तेजी से कमेंट आना चाहिए, सभी का कमेंट आना चाहिए। देखा जाए भाई, चेक किया जाए। चलिए, क्या है, बेल्जियम की सामुदायिक सरकार। बेल्जियम की सामुदायिक सरकार, हमने जाना था कि बेल्जियम एक यूरोप का, यूरोप महाद्वीप का एक छोटा सा देश है, जिसकी आबादी कितनी है, जिसकी आबादी भारतीय राज्य हरियाणा से भी आधी है, यानी कि इतना छोटा सा एक देश है यूरोप का। लेकिन इतना छोटा देश होने के बावजूद वहां पर सामाजिक विविधता पाई जाती है, सोशल डाइवर्सिटी पाई जाती है। कैसे पाई जाती है? वहां पर अलग-अलग भाषा को बोलने वाले लोग रहते हैं, फ्रेंच भाषा को बोलने वाले लोग रहते हैं, डच भाषा को बोलने वाले लोग रहते हैं, जर्मन भाषा को बोलने वाले लोग रहते हैं। अब इतनी सारी भाषाओं को बोलने वाले लोग रहते हैं, यानी कि यहाँ पर क्या है, डाइवर्सिटी है, कई सारे सामाजिक समूह है। किस आधार पर है? भाषाई आधार पर है। किस आधार पर है? भाषाई आधार पर है। अब इतने सारे समुदाय यहाँ पर रहते हैं, इतनी सारी कम्युनिटी यहाँ पर रहती है, तो सबका आ, समान प्रतिनिधित्व, इक्वल रिप्रेजेंटेशन कहाँ होना चाहिए? सरकार में, सत्ता में, शासन में। तो बेल्जियम ने ऐसा किया भी था, ठीक है। जो भी डच भाषा और फ्रेंच भाषा को बोलने वाले लोग थे, जितनी भी भाषा को बोलने वाले लोग वहां पर थे, सभी में सत्ता का समान बंटवारा कर दिया था कि सभी की भागीदारी रहेगी। ऑलराइट, तो इसका एग्जाम्पल क्या हो गया? बेल्जियम की सामुदायिक सरकार। ऑलराइट, तो विभिन्न सामाजिक समूह के बीच सत्ता की साझेदारी का उदाहरण हो गया बेल्जियम की सामुदायिक सरकार। समझ में आ गई बात? चलिए क्वेश्चन नंबर टू है, बेल्जियम के फ्लेमिश इस क्षेत्र में मुख्यतः कौन सी भाषा बोली जाती है? अब बताओ, बेल्जियम के फ्लेमिश क्षेत्र में कौन सी भाषा बोली जाती है? बता दो भाई जल्दी से, कमेंट करके फटाफट बताना है। फ्लेमिश क्षेत्र में मैंने मैप के द्वारा ये चीज आपको समझाई थी, बहुत अच्छे से समझाई थी। मैप में चैप्टर में रेड कलर था, येलो कलर था, ऑरेंज कलर था, रेड के साथ ब्लू कलर भी था, ठीक है। अब बता दो, याद आया कुछ मैप से? फ्लेमिश क्षेत्र में कौन सी भाषा बोली जाती थी? तो फ्लेमिश क्षेत्र में डच भाषा बोली जाती थी। बेल्जियम के फ्लेमिश क्षेत्र में कौन सी भाषा बोली जाती थी? डच भाषा बोली जाती थी। दो सवाल क्लियर हो गए बेल्जियम के बारे में। चलिए तीसरा सवाल है, बेल्जियम में कौन सा समुदाय अपेक्षाकृत समृद्ध तथा शक्तिशाली है? बताओ भाई, कौन सा समुदाय समृद्ध था और शक्तिशाली था? कहाँ? बेल्जियम में। चेक किया जाए आंसर, तो इसका आंसर बनता है फ्रेंच बोलने वालों का। किसका? फ्रेंच बोलने वालों का। बेल्जियम में फ्रेंच बोलने वाले लोग अधिक समृद्ध थे और अधिक शक्तिशाली थे। तीन सवाल हो चुके हैं। चौथा सवाल है बेल्जियम के बारे में फिर से है, बेल्जियम में कौन सी सरकार शिक्षा तथा संस्कृति जैसे मसलों पर फैसले लेती है? बताओ भाई, बेल्जियम की कौन सी सरकार है जो शिक्षा तथा संस्कृति से संबंधित मुद्दों पर फैसले लेती है? पूरा बेल्जियम आपको सिखा दिया जाएगा इस चैप्टर में। बेल्जियम के बारे में जितनी भी बातें हैं सारी बातें आपको बहुत अच्छे से सिखा दी जाएंगी, समझा दी जाएंगी। देखा जाए, चलिए, तो कौन सी सरकार थी? सामुदायिक सरकार थी, ठीक है। ऐसा नहीं था कि वहां पर सिर्फ एक सरकार का प्रतिनिधित्व था, यानी एक आ, समुदाय का प्रतिनिधित्व था कि सिर्फ डच भाषा को बोलने वाले लोग ही निर्णय लेते हो या फिर फ्रेंच भाषा को बोलने वाले लोग ही निर्णय लेते हो। ऑलराइट, सामुदायिक सरकार थी, कम्यूटेटिव गवर्नमेंट थी वहां पर। तो डच भाषा और फ्रेंच भाषा दोनों भाषाओं को बोलने वाले लोगों को मिलाकर इक्वल रिप्रेजेंटेशन के साथ, समान प्रतिनिधित्व के साथ एक सामुदायिक सरकार का गठन किया गया था और वो सामुदायिक सरकार सभी के हित में समान रूप से फैसले लेती थी। कहां? बेल्जियम में। ऑलराइट, चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव है, सिंहली समुदाय के अधिकांश व्यक्ति किस धर्म को मानते हैं? बताओ भाई जल्दी से, सिंहली समुदाय के अधिकांश व्यक्ति किस धर्म को मानते थे? कहां की बात हो रही है? सबसे पहले तो ये बताओ किस देश की बात हो रही है। सिंहली समुदाय, सिंहली कम्युनिटी, किस देश की बात हो रही है? तेजी से कमेंट आ जाना चाहिए, फिर इस क्वेश्चन के आंसर की तरफ बढ़ेंगे, फिर उनका धर्म जानेंगे। सबसे पहले देश बताओ जल्दी से, तेजी से कमेंट आना चाहिए भाई।
पता चल गया कौन सा देश है? श्रीलंका। श्रीलंका ही है ना। चलिए, तो सिंहली समुदाय के अधिकांश व्यक्ति किस धर्म को मानते थे ये भी बता दो जल्दी से। बौद्ध धर्म को मानते थे, ठीक है। देश का नाम क्या है? श्रीलंका। और सिंहली क्या थी भाई? सिंहली क्या थी? भाषा थी। और सिंहली समुदाय क्या है? ये एक भाषाई समुदाय है। ऑलराइट, और इनकी आबादी कितनी थी? इनकी आबादी थी भाई चौहत्तर प्रतिशत, यानी कि ये मेजॉरिटी में थे, बहुसंख्यक समुदाय था ये, ठीक है। चलिए, तो पाँच सवाल हो चुके हैं, पाँचों के आंसर सभी ने दिए हैं कि नहीं? जल्दी बताओ। पाँचों के आंसर देना कंपलसरी है, लाइक शेयर करना कंपलसरी है, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी जरूरी है। चलिए आ जाइए क्वेश्चन नंबर सिक्स। 1970 से उन्नीस सौ तिरानवे के बीच बेल्जियम के संविधान में कितने संशोधन किए गए? कई बार मैंने आपको ये बात बताई है। 1970 से उन्नीस सौ तिरानवे के बीच बेल्जियम के संविधान में कितने संशोधन किए गए थे, कितने अमेंडमेंट किए गए थे? तेजी से बता देना है भाई, जल्दी फास्ट फास्ट कमेंट आना चाहिए भाई। बेल्जियम में कितने संशोधन किए गए थे और क्या वो संशोधन जो संविधान में संशोधन थे वो बेल्जियम के पक्ष में थे, बेल्जियम की जनता के पक्ष में थे या नहीं थे, ये बात भी बताना है कि सारे सकारात्मक पॉजिटिव संशोधन या अमेंडमेंट करे गए थे कि नहीं करे गए थे। चेक किया जाए तो 1970 से उन्नीस सौ तिरानवे के बीच बेल्जियम के संविधान में चार संशोधन किए गए थे, क्योंकि बेल्जियम में डच भाषा को बोलने वाले लोग, फ्रेंच भाषा को बोलने वाले लोग रहते थे, ठीक है, तो उनके बीच भेदभाव उत्पन्न हो रहा था अल्पसंख्यक और बहुसंख्यक को लेके। लेकिन बेल्जियम की सरकार ने क्या किया कि दोनों समुदायों को समान प्रतिनिधित्व दिया। 1970 से उन्नीस सौ तिरानवे के बीच जो जो समस्याएँ सामने आई वो संशोधन करते गए और उन संशोधनों के माध्यम से दोनों कम्युनिटी को, दोनों भाषाई समुदाय को, दोनों लैंग्विस्टिक कम्युनिटी को इक्वल रिप्रेजेंटेशन सरकार में दिया था और वहाँ की समस्या का समाधान किया था। यानी कि सत्ता की साझेदारी के स्वरूप को, लोकतंत्र को बेल्जियम ने अपनाया था। ऑलराइट, चलिए तो छह सवाल हो चुके हैं, अगले सवाल की तरफ चलते हैं। सिंहली समुदाय के प्रभुत्व को स्थापित करने के लिए श्रीलंका में किस तरह की शासन व्यवस्था स्थापित करी गई थी? बताओ भाई जल्दी से। सिंहली समुदाय के प्रभुत्व को स्थापित करने के लिए श्रीलंका में किस तरह की शासन व्यवस्था स्थापित की गई? बताइए जल्दी से। क्या लगता है जब एक ही भाषा को बोलने वाले लोगों का प्रभुत्व किसी एक देश में स्थापित किया जाए तो किस प्रकार की शासन व्यवस्था वो कहलाई जाएगी? जल्दी फटाफट तेजी से कमेंट आ जाना चाहिए। चेक किया जाए। चलिए बहुसंख्यकवाद। क्या कहा गया था उसको? बहुसंख्यकवाद, क्योंकि सिंहली समुदाय कितने प्रतिशत था? चौहत्तर प्रतिशत। किस भाषा को बोलते थे वो? सिंहली भाषा को बोलते थे, ठीक है। किस धर्म को मानते थे? बौद्ध धर्म को मानते थे। किस धर्म को मानते थे? बौद्ध धर्म को मानते थे। और संख्या ज्यादा थी तो उन्हीं के शासन को स्थापित किया गया, जिसे क्या कहा गया? जिसे कहा गया बहुसंख्यकवाद। ऑलराइट, क्लियर। चलिए सात सवाल हो चुके हैं, आठवें सवाल की तरफ चलते हैं। और आठवां सवाल है, बेल्जियम में बोली जाने वाली भाषाएं कौन सी हैं? बता दो भाई जल्दी से, बेल्जियम में कौन-कौन सी भाषाएं बोली जाती हैं? तेजी से कमेंट आ जाना चाहिए भाई आप सभी का। बेल्जियम में कौन सी भाषाएं बोली जाती हैं? अभी जितने भी सवाल करें बेल्जियम के बारे में, हर उस एक सवाल में मैंने बताया है कि बेल्जियम में इन इन भाषाओं को बोलने वाले लोग रहते थे, पता ही होगा। अगर आपने चैप्टर नहीं भी पढ़ा है तब भी मैं अभी आपको बता चुकी हूं, आंसर बन जाएगा आपसे। जल्दी से कमेंट आ जाना चाहिए, चेक किया जाए। चलिए, तो बेल्जियम में दो भाषाएं बोली जाती हैं, डच और फ्रेंच। कौन-कौन सी? डच और फ्रेंच भाषा को बोलने वाले लोग रहते थे। ऑलराइट, चलिए, तो आठ अति लघुत्तरीय प्रश्न हो चुके हैं और नौवां अति लघुत्तरीय प्रश्न है। क्या कहता है प्रश्न? बेल्जियम अपनी सीमा किन दो देशों के साथ साझा करता है? क्या पूछा गया है? बेल्जियम अपनी सीमा किन दो देशों के साथ साझा करता है? ये बात भी मैंने आपको चैप्टर में बताई है। बताओ बताओ बताओ, बेल्जियम किन दो देशों के साथ अपनी सीमा साझा करता है? देखा जाए, चेक किया जाए, फ्रांस तथा लग्जेमबर्ग। ठीक है, किन दो देशों के साथ? फ्रांस के साथ और लग्जेमबर्ग के साथ बेल्जियम की सीमा लगती है। ये सारे किस महाद्वीप के देश हैं? ये हैं सारे यूरोपीय देश हैं। कौन से देश हैं? यूरोपीय देश हैं। क्लियर? तो नौ सवाल हो चुके हैं भाई अति लघुत्तरीय, नौ के नौ आंसर आए हैं आपकी तरफ से कि नहीं आए हैं? उसी के बाद दसवें सवाल पर बढ़ा जाएगा। जल्दी से कमेंट करके बताओ ईमानदारी से, पूरी ऑनेस्टी के साथ कि आपने नौ सवालों के आंसर दिए हैं या नहीं दिए हैं। ऑलराइट, दसवें सवाल की तरफ बढ़े। चलिए, दसवां सवाल है, श्रीलंका का आधिकारिक धर्म कौन सा है? बता दो जल्दी से, श्रीलंका का आधिकारिक धर्म किस धर्म को माना जाता है श्रीलंका में? चेक किया जाए तो सही आंसर है भाई बौद्ध धर्म को। किस धर्म को माना जाता है श्रीलंका में? बौद्ध धर्म को माना जाता है। श्रीलंका का आधिकारिक धर्म कौन सा है? बौद्ध धर्म है। बौद्ध धर्म कौन सी, बौद्ध धर्म को मानने वाले लोग कौन सी भाषा बोलते हैं? सिंहली भाषा बोलते हैं।
ऑल राइट, चलिए तो ये हो गए आपके 10 अति लघुत्तरीय प्रश्न। अब बचे क्या? 5 लघुत्तरीय प्रश्न और 5 दीर्घोत्तरीय प्रश्न। चलें फिर आगे लघुत्तरीय प्रश्न की तरफ, चलिए देखते हैं। तो ये है आपका लघुत्तरीय प्रश्न, यहां से चालू होते हैं और आज की सीरीज का 11वां सवाल और लघुत्तरीय प्रश्नों में पहला सवाल है। क्या है? सत्ता की साझेदारी के विभिन्न रूपों का उल्लेख कीजिए। बताइए भाई, सत्ता की साझेदारी के विभिन्न रूप कौन-कौन से हैं? क्या लगता है आपको? चैप्टर में सारी चीजें बताई हैं और सत्ता की साझेदारी के रूप का एक अलग से लेक्चर मैंने आपको पढ़ाया है, उसमें सिर्फ यही बात बताई है कि सत्ता की साझेदारी के रूप कौन-कौन से हो सकते हैं। देखा जाए भाई, चलिए तो देखें सत्ता की साझेदारी के विभिन्न रूप इस प्रकार से हैं। तो सबसे पहले हमें बताया गया है सत्ता का क्षैतिज वितरण। क्या बताया है? सत्ता का क्षैतिज वितरण। अब सत्ता के क्षैतिज वितरण में कौन सी बातें आती हैं? तो देखें सत्ता का क्षैतिज वितरण, सबसे पहले तो इसको समझ लें, क्षैतिज वितरण है यानी कि इस तरीके से है, ठीक है, एक ही स्तर पर हॉरिजॉन्टल फॉर्म में। किस फॉर्म में? हॉरिजॉन्टल। ऑल राइट, तो क्या क्या है इसमें? विधायिका है, कार्यपालिका है और न्यायपालिका है, ठीक है। अब विधायिका क्या काम करती है? विधायिका कानून बनाती है। विधायिका का काम क्या होता है? कानून बनाना, ठीक है। फिर न्याय, कार्यपालिका का काम क्या होता है? कार्यपालिका का काम होता है कानून को क्रियान्वित करना या एग्जीक्यूटिव करना, क्योंकि कार्यपालिका क्या है? एग्जीक्यूटिव बॉडी है, ठीक। फिर न्यायपालिका का काम क्या होता है? न्यायपालिका का काम होता है कानूनी विवादों का निपटारा करना, ठीक है, कानूनी विवादों का निपटारा करना। और क्षैतिज वितरण से क्या मतलब है? क्षैतिज वितरण से मतलब है कि ये तीनों विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका तीनों स्वतंत्र हैं, किसी के अधीन नहीं है, ठीक है, किसी एक स्तर के नीचे नहीं आती है, इनका स्तर एक समान है। अब बात आती है दूसरे रूप की सत्ता के, वो है सत्ता का ऊर्ध्वाधर वितरण। क्या है? सत्ता का ऊर्ध्वाधर वितरण। अब ऊर्ध्वाधर की बात है तो अपन ऊपर से नीचे चलेंगे, यानी कि लेवल वाइज काम होगा यहाँ पर। अब ऊर्ध्वाधर वितरण में क्या है? सबसे पहले है केंद्रीय सरकार, फिर है प्रांतीय सरकार और फिर है स्थानीय सरकार। सबसे ऊपर क्या है? केंद्रीय सरकार, फिर है प्रांतीय सरकार और फिर क्या है? स्थानीय सरकार है। तो देखें यहाँ पर आप ये हो गई केंद्रीय सरकार, ठीक है। ये क्या हो गई आपकी, अपन दूसरा कलर ले लेते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए, ये ले लेते हैं। चलिए, सत्ता का ऊर्ध्वाधर वितरण, ठीक है, ये देखें, ये है केंद्र सरकार, ये है राज्य सरकार, और तीसरे नंबर पर क्या है भाई, स्थानीय सरकार। ऑलराइट, अब केंद्र सरकार है तो केंद्र सरकार तो देश में एक ही रहेगी, ठीक है, एक ही रहेगी, सिर्फ एक। और उसके नीचे क्या होंगी, उसके नीचे राज्य सरकारें केंद्र सरकार के अधीन काम करेंगी, और राज्य सरकारें अलग-अलग देश, अलग-अलग राज्य की होंगी, ठीक है। जैसे कि भारत देश में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो सबकी अपनी अपनी अलग-अलग राज्य सरकार यानी कि स्टेट गवर्नमेंट है। क्लियर है यहां तक की बात? क्या कहते हो? ये हो गए अलग-अलग राज्य, ठीक है, क्लियर। तो ये राज्य सरकार किसके अधीन काम कर रही है? केंद्र सरकार के अधीन काम कर रही है। फिर ये जो राज्य सरकार है उसके अधीन क्या है? स्थानीय सरकार यानी कि लोकल गवर्नमेंट या लोकल सेल्फ गवर्नमेंट, स्थानीय स्वशासन जिसे हम कहते हैं, स्थानीय निकाय यानी कि लोकल बॉडीज। जैसे कि राज्यों के नीचे क्या है? जिला है, जिले में क्या है? अलग-अलग नगर है, नगर के अंदर क्या है? अलग-अलग नगर के अलग अलग-अलग नगर के अंदर कई सारे गांव हैं। तो पंचायती राज व्यवस्था के माध्यम से स्थानीय निकाय में भी सरकार की शासन की सत्ता की व्यवस्था करी गई है, ठीक है। तो यहाँ पर अपन बना लेते हैं भाई कई सारे स्थानीय निकाय हैं, ठीक है। अब ये स्थानीय निकाय यानी कि जिला की सरकार है, नगर की सरकार है, गांव की सरकार है, विकासखंड की सरकार है, किसके अंडर काम करेंगी? उस पर्टिकुलर राज्य सरकार के अधीन काम करेंगी। ऑल राइट, तो ये क्या है? सत्ता का ऊर्ध्वाधर वितरण है, ठीक है, वर्टिकल, ऊपर से नीचे, यानी कि एक सरकार, राज्य सरकार है, यानी कि एक स्तर दूसरे स्तर के अधीन काम कर रहा है। ऑल राइट, क्लियर। फिर इसके बाद क्या है? सामुदायिक सरकार है। इसके बाद क्या है? सामुदायिक सरकार, कम्यूटेटिव गवर्नमेंट है। कैसे है? तो विभिन्न सामाजिक समूहों के बीच सत्ता की साझेदारी, जैसे कि बेल्जियम में किया गया था, डच भाषा को बोलने वाले लोग और फ्रेंच भाषा को बोलने वाले लोगों के बीच में सत्ता का बंटवारा किया गया था। ऑल राइट, क्लियर हो गई बात। फिर दबाव समूह कैसे? दबाव समूहों के द्वारा भी भागीदारी सत्ता में की जाती है। ऑल राइट, चलिए, तो ये हो गए सत्ता की साझेदारी के अलग-अलग रूप। क्लियर कि कैसे कैसे सत्ता का बंटवारा कहां कहां किस रूप में किया जाता है और किया गया है। चलें अब आगे, यहां तक की बात क्लियर, यहां तक समस्या ऑल क्लियर, लाइक शेयर किया बराबरी से, वेरी गुड। चलिए।
हाँ जी, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, बेल्जियम के समाज में विभिन्न भाषाई लोगों के बीच तनाव के क्या कारण थे? बेल्जियम में अलग अलग भाषा को बोलने वाले लोग रहते थे और बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में भी यही स्थिति थी। तो अलग अलग भाषा को बोलने वाले लोगों के बीच तनाव के क्या कारण थे, उनको जानते हैं। चलिए तो ध्यान से सुनिएगा। क्या उत्तर है? पहला कारण था कि बहुसंख्यक डच भाषा की अवहेलना करी जाती थी। बहुसंख्यक डच भाषा की अवहेलना, डच भाषा को बोलने वाले लोग ज्यादा थे और उनकी भाषा की, यानी कि उन लोगों की अवहेलना करी जाती थी, निंदा करी जाती थी। फिर अल्पसंख्यक फ्रेंच भाषी का अधिक ताकतवर और समृद्ध होना। अब अक्सर ये देखा जाता है कि जो समुदाय बहुसंख्यक होता है वो ज्यादा ताकतवर और शक्तिशाली समझा जाता है, लेकिन बेल्जियम में उल्टा था। जो अल्पसंख्यक समुदाय था, फ्रेंच भाषा को बोलने वाला समुदाय था, वो ज्यादा ताकतवर था, ज्यादा समृद्ध था, ज्यादा शक्तिशाली था। और बहुसंख्यक समुदाय जो था, डच भाषा बोलता था जो, आ, उनकी अवहेलना करी जाती थी, निंदा करी जाती थी। ठीक है, फिर आर्थिक विकास और शिक्षा का लाभ एक खास समुदाय तक ही सीमित रहना। ठीक है, ये जो ताकतवर समुदाय था, फ्रेंच भाषा को बोलने वाला, उन्हीं का आर्थिक विकास हो रहा था, उन्हीं को शिक्षा का लाभ मिल रहा था। ठीक है, जो कि एक खास समुदाय तक ही सीमित था, यानी कि आर्थिक विकास और शिक्षा का लाभ किसे मिल रहा था? जो अल्पसंख्यक समुदाय था, जो फ्रेंच भाषा को बोलने वाला समुदाय था, सिर्फ उनको ही ये लाभ मिल रहा था। उसके बाद चौथा कारण क्या था कि राजनीतिक सत्ता एक समुदाय विशेष में केंद्रित थी। क्या बात कही गई है? राजनीतिक सत्ता सिर्फ एक समुदाय विशेष में केंद्रित थी, यानी कि किसमें? जो फ्रेंच भाषा को बोलने वाले ताकतवर लोग हुआ करते थे। ऑलराइट, तो ये कारण था डच भाषा और फ्रेंच भाषा के लोगों के बीच में तनाव का। ऑलराइट, बारह सवाल हो गए आपके, दस अति लघुत्तरीय हो गए और दो लघुत्तरीय हो गए। चलिए चलते हैं अब तेरहवें सवाल की तरफ। चलिए तो तेरहवां सवाल क्या है? श्रीलंका में बहुसंख्यकवाद ने किस प्रकार सामाजिक तनाव को जन्म दिया? अब बेल्जियम में क्या था? बेल्जियम में अल्पसंख्यक समुदाय का बोलबाला था, लेकिन बेल्जियम की सरकार ने अपना मामला सुलझा लिया था सत्ता की साझेदारी के माध्यम से। और श्रीलंका में क्या था? बेल्जियम के अपोजिट स्थिति थी कि बहुसंख्यकवाद का बोलबाला था, जो सिंहली भाषा को बोलने वाले लोग थे। किस भाषा को बोलने वाले लोग? चौहत्तर प्रतिशत लोग थे सिंहली भाषा को बोलने वाले लोग। ठीक, सिंहली भाषा। और 18 प्रतिशत लोग जो थे वो किस भाषा को बोलते थे? तमिल भाषी थे, जिसमें भारतवंशी तमिल भी थे और श्रीलंकाई तमिल भी थे। अब श्रीलंका में बहुसंख्यकवाद ने किस प्रकार सामाजिक तनाव को जन्म दिया, यानी कि सिंहली भाषा को बोलने वाले लोग जो बौद्ध धर्म को मानते थे, संख्या में ज्यादा थे, उन्होंने किस प्रकार सामाजिक तनाव को जन्म दिया? तो देखें, हाँ जी, तो बहुसंख्यकवाद के तहत सिंहलियों के हितों का विशेष ध्यान रखा गया, क्योंकि सिंहली ज्यादा थे, ठीक है, और सभी महत्वपूर्ण क्षेत्रों में सिंहलियों का ही एकाधिकार था। जितने भी महत्वपूर्ण क्षेत्र थे सभी क्षेत्रों में किसका एकाधिकार था? सिंहलियों का एकाधिकार था। और सिंहली को एकमात्र राजभाषा का दर्जा दिया गया था। किस भाषा को? सिंहली भाषा को एकमात्र राजभाषा का दर्जा दिया। और तमिलों के हितों को दरकिनार कर दिया, यानी कि जो तमिल भाषी लोग थे, अठारह प्रतिशत लोग थे, अल्पसंख्यक थे, माइनॉरिटी में आते थे, उनके हितों को सिंपली इग्नोर कर दिया गया। दरकिनार करना मतलब इग्नोर कर देना, ध्यान ही नहीं देना। फिर तमिलों को क्या किया? तमिलों को राजनीतिक अधिकार से वंचित रखना, ठीक है, तमिलों के हितों को इग्नोर कर दिया और उन, उनके जो तमिल भाषा को बोलने वाले जो लोग थे उन, उनके राजनीतिक अधिकार भी एक तरफ रख दिए गए, यानी कि जो भी पॉलिटिकल राइट्स किसी भी व्यक्ति को दिए जाने चाहिए उस पूरे के पूरे समूह को, ठीक है, उन अधिकारों से वंचित कर दिया था। क्लियर हो गई यहाँ तक की बात। श्रीलंका में बहुसंख्यकवाद ने किस प्रकार सामाजिक तनाव को जन्म दिया? तो बहुसंख्यक, बहुसंख्यक कौन थे? सिंहली लोग थे, ठीक है, उनके हितों का विशेष ध्यान रखा गया, उनको महत्वपूर्ण क्षेत्रों पर महत्व उनके जो है उनको महत्वपूर्ण क्षेत्रों में सिंहलियों का ही अधिकार रहा, एकाधिकार रहा। एकाधिकार का मतलब कि सिर्फ एक ही पार्टी का अधिकार रहना। फिर सिंहली को एकमात्र राजभाषा का दर्जा दिया गया, तमिलों के हितों को दरकिनार किया गया, यानी कि एक तरफ रखा गया, तमिलों को राजनीतिक अधिकार से वंचित कर दिया गया। इस तरीके से श्रीलंका में बहुसंख्यकवाद का हमें स्वरूप दिखाई देता है। ऑल राइट, क्लियर यहां तक की बात। बढ़ा जाए आगे, तेरह सवाल हो चुके हैं, तीन लघुत्तरीय सवाल हो चुके हैं। चलते हैं अब आगे। अब देखें, अब क्या बात कही गई है, सत्ता की साझेदारी क्यों आवश्यक है, तर्क दीजिए। बताइए भाई, क्यों है आवश्यक सत्ता की साझेदारी, इसके संबंध में तर्क बताना है। तो चलिए देख लेते हैं। देखें, सत्ता की साझेदारी क्यों आवश्यक है? तो विभिन्न सामाजिक समूहों के बीच टकराव को कम करना किस लिए आवश्यक है? ताकि विभिन्न सामाजिक समूहों के बीच टकराव कम हो सके। अगर जैसे कि हम बात करें, अभी हमने श्रीलंका वाला क्वेश्चन सॉल्व किया है कि श्रीलंका में सिंहली भाषा और तमिल भाषा के बीच के लोगों में सामाजिक तनाव था। क्यों था? क्योंकि दोनों को बराबर एकाधिक, बराबर अधिकार प्राप्त नहीं थे। सिर्फ सिंहली लोगों का ही एकाधिकार था, उन्हीं को राजनीतिक अधिकार दिए गए थे, उन्हीं का आर्थिक विकास हो रहा था, उन्हीं को शिक्षा अच्छी अच्छी जगह मिल रही थी। तमिल भाषा वालों को ऐसा कुछ भी नहीं था। ठीक है, तो वहां क्यों नहीं था? क्योंकि साझेदारी नहीं थी, सत्ता में प्रतिनिधित्व नहीं था। ठीक है, लेकिन जैसे ही जैसे ही सत्ता का बंटवारा अगर किया जाता है, जैसे कि बेल्जियम ने किया था, बेल्जियम ने क्या किया था? बेल्जियम ने सत्ता का बंटवारा सभी भाषा बोलने वाले लोगों के बीच में किया था, सभी को समान प्रतिनिधित्व दिया था, यानी कि उन्होंने सत्ता के साझेदारी के स्वरूप को अपनाया था। ठीक है, यानी कि power sharing को अपनाया था। तो जब पावर सभी में शेयर हो जाती है, बराबरी से बट जाती है, तो उससे क्या होगा? उससे क्या होगा? देश अच्छे से चलेगा, लोकतंत्र कायम होके रहेगा। ठीक है, तो सत्ता की साझेदारी क्यों आवश्यक है? पहली बात यह है कि सत्ता की साझेदारी से विभिन्न सामाजिक समूहों के बीच टकराव कम हो जाता है, एक बात। दूसरी बात, यह लोकतांत्रिक मूल्यों के अनुकूल है। किसके? लोकतांत्रिक मूल्यों के अनुकूल, डेमोक्रेटिक वैल्यूज जो होती हैं उसके अनुकूल है सत्ता की साझेदारी, क्योंकि अगर सत्ता की साझेदारी है तभी हम कह सकते हैं कि लोकतंत्र है। ठीक है, फिर यह राजनीतिक अस्थिरता को कम करता है। कौन? सत्ता की साझेदारी कैसे कम करता है राजनीतिक अस्थिरता को? जैसे कि मान लो कहीं सत्ता की साझेदारी नहीं है, सिर्फ एक ही समुदाय का, एक ही समूह का बोलबाला है, तो जो दूसरे समूह हैं वो तो उसका विरोध करेंगे कि भाई हम कहाँ हैं, हमारा तो कोई रिप्रेजेंटेशन है ही नहीं, हमारा तो कुछ हक है ही नहीं, हमारे तो अधिकार है ही नहीं। और जब लोगों को उनके अधिकार नहीं मिलेंगे तो वो विरोध करेंगे किसका? जो सरकार चल रही है वो सरकार जो सिर्फ और सिर्फ खुद के ही खुद के खुद के ही आ, क्या चलाती है, ऑर्डर चलाती है। ठीक है, कि हमारे अनुसार ही काम होगा, सिर्फ हमारा ही अधिकार है। तो भाई लोग उस सरकार को पसंद नहीं करेंगे और वो सरकार गिर जाएगी। तो ये क्या है? ये राजनीतिक अस्थिरता है, यानी कि सरकार बनते देर नहीं हुई और उस सरकार ने ऐसी तानाशाही चलाई कि लोगों ने उसका विरोध किया, उसको स्वीकार नहीं किया और सरकार खत्म। तो सरकार ने जो भी पॉलिसीज बनाई होंगी, जो भी योजनाएं बनाई होंगी, वो कैसे आगे बढ़ेंगी? जब सरकार ही खत्म तो काम ही खत्म। तो ये क्या है? राजनीतिक अस्थिरता। अगर वहीं अगर वहीं सत्ता में साझेदारी सबकी होगी तो राजनीति लंबे समय तक चल पाएगी, सरकार जो है एक लंबे समय तक आगे बढ़ पाएगी और उस सरकार द्वारा बनाई गई जो योजनाएं हैं, ठीक है, जो कार्यक्रम है, जो प्लान है, जो पॉलिसीज हैं, जो नीतियां हैं, वो सुचारू रूप से लगातार चलती रहेंगी। ऑल राइट, चलिए अब क्या बात कही गई है। चौथी बात कही गई है कि सत्ता में अधिक से अधिक लोगों को भागीदार बनाता है। बिल्कुल, अगर सत्ता में साझेदारी का स्वरूप उस देश में है तो लोगों की ज्यादा से ज्यादा भागीदारी उस देश की सरकार में होगी, उस देश की राजनीति में होगी। यानी कि सत्ता की साझेदारी या power sharing क्या है भाई, क्या है? लोकतंत्र का एक रूप है, यानी कि यही तो डेमोक्रेसी है। क्लियर? चौदह सवाल हो चुके हैं भाई साहब आज की सीरीज के। बीस सवालों में से चौदह सवाल हो चुके हैं, चार लघुत्तरीय प्रश्न और दस अति लघुत्तरीय प्रश्न हो चुके हैं, मात्र छह सवाल बचे हैं। चलें आगे, चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, प्रश्न क्रमांक पंद्रह है, सामाजिक विविधताओं वाले शासन में सत्ता का बंटवारा किस प्रकार किया जा सकता है? कहां? सामाजिक विविधताओं वाले शासन में, यानी कि जहां पर बहुत ज्यादा सोशल डाइवर्सिटी है वहां सत्ता का बंटवारा कैसे किया जा सकता है। अब सामाजिक विविधता, जैसे अलग-अलग समाज के लोग रहते हों, अलग-अलग भाषा को बोलने वाले लोग रहते हों, अलग-अलग धर्म को बोलने वाले, धर्म को मानने वाले लोग रहते हों, ठीक है, अलग-अलग जाति के लोग रहते हों, अलग-अलग स्टेट हों। जैसे कि हम भारत की बात करें, भारत में अट्ठाईस राज्य, आठ केंद्र शासित प्रदेशों में अलग-अलग भाषा को बोलने वाले लोग, अलग-अलग धर्म को मानने वाले लोग, अलग-अलग जातियों वाले लोग रहते हैं। तो ऐसे देश में, ऐसे विविधता भरे देश में, ऐसे डाइवर्सिटी वाली कंट्री में कैसे power sharing की जा सकती है या सत्ता का बंटवारा कैसे किया जा सकता है, तो चलिए जानते हैं। देखें, विभिन्न सामाजिक समूहों जैसे भाषाई और धार्मिक समूहों के बीच सत्ता का विभाजन। क्या बात कही गई है? विभिन्न सामाजिक समूहों जैसे जैसे भाषाई समूह हो सकता है, धार्मिक समूह हो सकता है, उसके बीच सत्ता के विभाजन की हम बात करें तो सामाजिक रूप से पिछड़े हुए लोगों और महिलाओं को विधायिका में हिस्सेदारी देना। जो व्यक्ति सामाजिक रूप से पिछड़े हुए हैं, जो समाज की मुख्य धारा में शामिल नहीं हैं, जिनके पास कम अधिकार हैं, उनका रिप्रेजेंटेशन करने के लिए कोई नहीं है, उनका प्रतिनिधित्व करने के लिए कोई नहीं है, उनको क्या किया जाए, उनको विधायिका में हिस्सेदारी दी जाए। महिलाओं की भागीदारी बहुत कम दिखाई देती है। वर्तमान समय की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ पंचायती राज में ही महिलाओं की भागीदारी दिखाई देती है, क्योंकि वहां पर उनको तैंतीस प्रतिशत आरक्षण दिया गया है और कुछ राज्यों में आरक्षण पचास प्रतिशत भी किया गया है। लेकिन क्या देश की विधायिका में उनकी भागीदारी है? देश की लोकसभा की हम बात करें, राज्यसभा की हम बात करें, विधानसभा की हम बात करें, विधान परिषद की हम बात करें, तो क्या वहां महिलाओं को पर्याप्त प्रतिनिधित्व आरक्षण के माध्यम से दिया गया है? नहीं दिया गया है, ठीक है। तो सामाजिक रूप से पिछड़े हुए लोगों और महिलाओं को विधायिका में हिस्सेदारी दी जाए, अल्पसंख्यक समुदायों को आरक्षण दिया जाए। अल्पसंख्यक समुदाय जो संख्या में कम है, माइनॉरिटी कम्युनिटी है, उनको क्या किया जाए? रिजर्वेशन दिया जाए। क्यों? ताकि उनको भी रिप्रेजेंट करने वाला कोई हो, ठीक है, उनको इग्नोर ना किया जाए, ठीक है, क्लियर। फिर अत्यंत पिछड़े हुए वर्ग के लिए अलग से सरकारी नीतियां बनाई जाएं। जो अत्यंत पिछड़े हुए लोग हैं, राजनीति में सक्रिय नहीं हैं, शिक्षा के साधन उनके पास उपलब्ध नहीं है, गरीबी से ग्रसित हैं, रोजगार के साधन उनके पास उपलब्ध नहीं है, ठीक है, तो उनको समाज की मुख्य धारा में जोड़ने के लिए, आगे आने के लिए, उनके आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक विकास के लिए उनको क्या करना चाहिए? अलग से सरकारी नीतियां बनानी चाहिए, उन्हें उन चीजों का लाभ देना चाहिए, ताकि हम सामाजिक विविधता वाले देश में भी सत्ता के लोकतांत्रिक स्वरूप को बना के रख सकें। क्लियर? पंद्रह सवाल क्लियर? यहां तक किसी को कोई डाउट इस क्वेश्चन में डाउट? जल्दी तेजी से कमेंट करके बताना है आपको, जल्दी फास्ट। क्या कहते हो, बढ़ा जाए फिर आगे? पंद्रह सवाल हो चुके हैं, दस और पांच पंद्रह हो चुके हैं। अब बारी आती है अगले सवाल की और यहां से शुरुआत हो जाती है आपके दीर्घ उत्तरीय प्रश्नोत्तर की, ठीक है। तो शुरू किया जाए दीर्घ उत्तरीय प्रश्नोत्तर। पहला प्रश्न क्या है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में? तो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का पहला प्रश्न है और आज की सीरीज का सोलहवां प्रश्न है। श्रीलंका में पास हुए 1950 के कानून के अनुसार सिंहली लोगों के वर्चस्व के तीन प्रावधान लिखिए। श्रीलंका में जो 1950 के दशक में एक कानून पास किया गया था, उसमें सिंहली लोगों के वर्चस्व यानी कि सिंहली लोगों को ज्यादा अधिकार दिए गए थे, सिंहली भाषा को बोलने वाले लोगों को ज्यादा अधिकार दिए गए थे। सिंहली भाषा को बोलने वाले लोग कौन सा धर्म मानते थे? जल्दी से कमेंट करके बताएं, जल्दी तेजी से फास्ट। सिंहली भाषा श्रीलंका की बात हो रही है, किस धर्म को मानते थे? ठीक है, तो जो उनके अधिकार उन्हें दिए गए थे उसके तीन प्रावधान लिखने हैं, ठीक है, तीन प्रोविजंस आपको बताने हैं। तो देखें, श्रीलंका में पास हुए 1950 के कानून के अनुसार सिंहली लोगों के वर्चस्व के तीन प्रावधान कुछ इस तरीके से हैं। देखें कौन से हैं। पहला क्या है? पहला है सिंहली भाषा को श्रीलंका की राजकीय भाषा घोषित करना। सिंहली भाषा को क्या किया? सिंहली भाषा को श्रीलंका की राजकीय भाषा ही घोषित कर दी, ठीक है। कितने प्रतिशत लोग थे भाई? ये चौहत्तर प्रतिशत लोग थे श्रीलंका में, ठीक है, बहुसंख्यक थे, इनकी आबादी ज्यादा थी, इन्हीं को जो है सारा वर्चस्व दिया गया था, सारे अधिकार सौंप दिए गए थे और इनकी भाषा को श्रीलंका की राजभाषा घोषित कर दिया गया था। उसके बाद सिंहली लोगों को शिक्षण संस्था और सरकारी नौकरियों में प्राथमिकता दे दी गई। ठीक है, जो भी श्रीलंका की शिक्षण संस्थाएं हैं, विश्वविद्यालय हैं, यूनिवर्सिटीज हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, वहाँ वहाँ पर और सरकारी नौकरियों में यानी कि गवर्नमेंट वैकेंसी में प्राथमिकता दी गई, प्रायोरिटी दी गई। ऑल राइट, फिर फिर क्या किया गया? सिंहली लोगों को राजनीतिक प्रक्रिया में स्वतंत्र रूप से भाग लेने का अधिकार दिया गया। क्या किया गया? सिंहली लोगों को राजनीतिक प्रक्रिया में स्वतंत्र रूप से भाग लेने का अधिकार दिया गया कि आप जो है राजनीतिक प्रक्रिया में भाग ले सकते हैं। उसके बाद क्या बौद्ध धर्म को पूजन अर्चना की पूर्ण स्वतंत्रता, यानी कि बौद्ध धर्म को जो है अलग से प्रोटेक्शन दिया गया, अलग से संरक्षण दिया गया, बौद्ध धर्म को पूर्ण रूप से धार्मिक स्वतंत्रता वहां पर प्रदान करी गई। ऑल राइट, तो जो 1950 के दशक में यानी कि 1956 में, ठीक है, 1950 के दशक में ये कानून पारित हुआ था, यानी कि 1956 में जो श्रीलंका में कानून पारित हुआ था वो किसके हित में था? वो था सिंहली भाषा को बोलने वाले लोगों के हित में था। ठीक है, तो ये सारे प्रोविजंस करे गए थे उनके हित में, प्रावधान करे गए थे। ऑल राइट, क्लियर यहां तक की बात? क्या कहते हो, कोई डाउट है हो तो जल्दी बताओ, उसके बाद ही आगे बढ़ेंगे अपन। ऑल राइट, ऑल क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर 17 है, सत्ता के ऊर्ध्वाधर वितरण और क्षैतिज वितरण में अंतर स्पष्ट कीजिए। सत्ता का ऊर्ध्वाधर वितरण और क्षैतिज वितरण क्या होता है? जब ये चैप्टर मैंने आपको पढ़ाया था, एक टॉपिक पढ़ाया था सत्ता के स्वरूप का, सत्ता के विभिन्न रूपों का, उसमें दो रूप मैंने आपको बताए थे, एक क्षैतिज रूप और एक ऊर्ध्वाधर रूप। ठीक है, उसी में अंतर बताना है। ठीक, क्लियर? सभी रेडी? तो जल्दी से एक बार कमेंट करके बता दें कि क्षैतिज रूप में या क्षैतिज वितरण में क्या-क्या शामिल है और ऊर्ध्वाधर वितरण में क्या-क्या शामिल है। तेजी से कमेंट आ जाना चाहिए। बढ़े आगे, चलिए। तो सत्ता के ऊर्ध्वाधर वितरण और क्षैतिज वितरण में अंतर कुछ इस प्रकार से है। देखें, सबसे पहले हम बात करेंगे ऊर्ध्वाधर वितरण की। क्या है सत्ता का ऊर्ध्वाधर वितरण? देखें तो पहली बात क्या कही गई है कि इसके अंतर्गत सरकार के विभिन्न स्तरों, केंद्र, राज्य, स्थानीय सरकार में सत्ता का बंटवारा होता है। ऊर्ध्वाधर वितरण की बात हो रही है भाई साहब, किसकी? सबसे पहले ऊर्ध्वाधर वितरण की बात करेंगे, इस तरीके से चलेगा ये, ठीक। ये है आपकी केंद्र सरकार, ये है आपकी राज्य सरकार और ये है आपकी स्थानीय सरकार।
ऑल राइट, अब एक देश में एक ही केंद्र सरकार होती है, ठीक है, उसके अधीन अलग-अलग राज्यों की राज्य सरकारें होती हैं, जैसे कि भारत में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश है जिनकी अपनी अपनी अलग सरकारें हैं, ठीक, क्लियर। फिर उसके बाद अलग-अलग राज्यों में अपनी अपनी अलग-अलग नगर और गांवों और जिलों की क्या होती हैं, स्थानीय सरकार होती है, जिसे लोकल सेल्फ गवर्नेंस के नाम से जानते हैं, जैसे कि नगर निगम, नगर पालिका, नगर परिषद, ग्राम पंचायत, ब्लॉक समिति, जिला परिषद, इस नाम से अलग-अलग सरकारें होती हैं। तो ये किसके अधीन काम करती हैं, राज्य सरकारों के अधीन काम करती हैं। ऑलराइट, तो ये क्या हो गया, ऊर्ध्वाधर वितरण। सबसे ऊपर है केंद्र सरकार, ठीक, उसके बाद क्या है, उसके नीचे है राज्य सरकार, और उसके बाद क्या है, उसके बाद है स्थानीय सरकार। क्लियर, ऊपर से नीचे चलेगा। केंद्र सरकार के अधीन राज्य सरकारें रहेंगी, राज्य सरकारों के अधीन स्थानीय सरकारें रहेंगी। एक बात अब देखें, इसमें क्या है, उच्चतर और निम्नतर स्तर की सरकारें होती हैं। उच्चतर स्तर केंद्र सरकार, उसके नीचे राज्य सरकार और सबसे निम्न स्थानीय निकाय, स्थानीय सरकारें, ठीक। फिर इसमें क्या होता है, निम्नतर अंग उच्चतर अधीन के काम करता है, उच्चतर अंग के अधीन काम करता है, ठीक है। तो राज्य सरकार किसके अधीन काम कर रही है, केंद्र सरकार के अधीन। स्थानीय निकाय किसके अधीन काम कर रहा है, राज्य सरकारों के अधीन। ऑलराइट, क्लियर। चलिए बढ़े फिर आगे। अब है क्षैतिज वितरण, ठीक है, क्या है क्षैतिज वितरण सत्ता का। तो देखें, पहली बात क्या कही गई है कि इसके अंतर्गत सरकार के विभिन्न अंगों, क्षैतिज वितरण की बात कहें तो ये एक ही स्तर पर काम करते हैं, इस तरीके से, ठीक है। ये एक, दो और ये तीन, तो ये हो गई आपकी क्या, विधायिका हो गई, ठीक। ये हो गई आपकी कार्यपालिका और ये हो गई आपकी न्यायपालिका। ऑलराइट, अब इसके अंतर्गत जो है क्षैतिज वितरण के अंतर्गत सरकार के विभिन्न अंगों जैसे कि विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच क्या होता है, सत्ता का बंटवारा होता है। विधायिका क्या करती है, कानून बनाती है। कार्यपालिका क्या करती है, कानून को क्रियान्वित करती है, एग्जीक्यूट करती है, इंप्लीमेंट करती है, ठीक। और न्यायपालिका क्या करती है भाई, सभी को पता है, कोर्ट क्या करती है, केस सुलझाती है, कानूनी विवादों का निपटारा करना, कानूनों को बनाना, लागू करना, विवादों का निपटारा करना। तो इनके बीच में क्षैतिज वितरण में सत्ता का बंटवारा होता है।
फिर इसमें सरकार के जितने भी अंग हैं, विधायिका, कार्यपालिका या न्याय न्यायपालिका, एक ही स्तर पर रहकर काम करते हैं। ठीक है, क्षैतिज वितरण में कितने स्तर, ये देखें, एक ही स्तर पर रहकर अपनी शक्ति का उपयोग करते हैं, जबकि ऊर्ध्वाधर वितरण में तीन स्तर थे। ठीक है, और इसमें क्षैतिज वितरण में प्रत्येक अंग एक दूसरे पर नियंत्रण रखता है। ठीक है, जो भी अंग है सत्ता का, ठीक है, वो एक दूसरे पर नियंत्रण रखेगा, लेकिन अधीन किसी के कोई नहीं रहेगा कि उच्चतर स्तर है, ये निम्नतर स्तर है, इसमें स्तर एक ही रहते हैं, जबकि उसमें अंतर था, उसमें स्तर थे। ऑल राइट, तो यहां से सीधा सवाल पूछा जा सकता है और ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, मतलब इस चैप्टर का very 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 most important question है ये, देख लेना भाई, किसी ना किसी एग्जाम में आपसे जरूर पूछा जाएगा। ऑल राइट, चलें फिर आगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 18 है और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में तीसरा प्रश्न है, किसके बारे में है भाई? श्रीलंका के बारे में है। तो श्रीलंका में बहुसंख्यकवाद क्या था और बहुसंख्यकवाद के क्या प्रभाव थे, ये बात आपसे पूछी गई है। ठीक है, तो बहुसंख्यकवाद क्या होता है ये बात तो आपको पता है ना, क्या कहते हो? बहुसंख्यकवाद क्या होता है ये बात पता है? जल्दी से कमेंट करके बताएं कि बहुसंख्यकवाद किसे कहा जाता है। वही बात क्वेश्चन में अपन को लिखनी है। चलिए देखें, तो श्रीलंका में बहुसंख्यकवाद तथा इसके प्रभाव। सबसे पहले हम बात करेंगे श्रीलंका में बहुसंख्यकवाद की। तो देखें, पहली बात क्या कही गई है कि सिंहली को एकमात्र राजभाषा घोषित कर दिया गया। बहुसंख्यकवाद होता क्या है कि यानी कि जो संख्या में अधिक हो सिर्फ उनका ही बोलबाला हो, उनको ही सारे अधिकार दिए जाए, उनका ही प्रभुत्व हो, उनका ही वर्चस्व हो। श्रीलंका में किस भाषा को बोलने वाले लोग रहते थे? सिंहली भाषा को बोलने वाले लोग ज्यादा संख्या में रहते थे। ठीक है, तो सिंहली को क्या किया? सिंहली को इन्होंने एकमात्र राजभाषा घोषित कर दिया और विश्वविद्यालयों और सरकारी नौकरियों में सिंहलियों को प्राथमिकता दी गई। किसको? विश्वविद्यालयों और सरकारी नौकरियों में सिंहलियों को प्राथमिकता दी गई। बहुसंख्यकवाद से रिलेट करना, ये जो संख्या में ज्यादा है उन्हीं को सारे अधिकार दिए जा रहे हैं। ठीक, फिर क्या किया? सरकार द्वारा बौद्ध मत को संरक्षण दिया गया और बढ़ावा दिया गया। सिंहली भाषा को बोलने वाले लोग किस धर्म को मानते थे? बौद्ध धर्म को मानते थे। तो बौद्ध धर्म को सरकार ने अलग से संरक्षण दिया और बढ़ावा भी दिया। ऑल राइट, तो ये हो गया श्रीलंका में बहुसंख्यकवाद। अब क्या जानना है, बहुसंख्यकवाद का प्रभाव क्या था। ठीक है, देखते हैं बहुसंख्यकवाद का प्रभाव हमें क्या दिखाई देता है। तो देखें, तमिलों की नाराजगी और शासन के प्रति बेगानेपन को बढ़ावा।
जी हाँ, अब जब एक ही समुदाय को ज्यादा बढ़ावा दिया जाएगा तो दूसरा समुदाय तो भाई परेशान होगा, गुस्सा होगा, नाराज होगा। तो श्रीलंका में दो समुदाय थे, सिंहली और तमिल। सिंहली को ज्यादा अधिकार दे दिए तो तमिल भाषा को बोलने वाले लोग नाराज हो गए, ठीक है, और शासन के प्रति बेगानेपन को बढ़ावा, यानी कि वो शासन से एकदम अलग थलग रहने लगे, उनको कुछ अधिकार ही नहीं दिए थे, ठीक है, एक प्रभाव ये है। फिर फिर क्या होता है, 1980 के दशक में उत्तर पूर्वी श्रीलंका में स्वतंत्र तमिल ईलम बनाने की मांग करी। कहाँ? उत्तर पूर्वी श्रीलंका में। क्यों उत्तर पूर्वी श्रीलंका में ही क्यों किया भाई उनने ऐसा? ये बन गया भाई श्रीलंका, ठीक है, क्लियर, ये बन गया श्रीलंका, ठीक। ये कौन सी दिशा है आपकी? उत्तर दिशा है, ठीक। ये है पूर्व दिशा, ठीक, ये है पश्चिम दिशा और ये है आपकी दक्षिण दिशा। अब यहां पर रहते हैं सिंहली जो कि चौहत्तर प्रतिशत थे, और यहां पर रहते हैं अठारह प्रतिशत आबादी तमिल की। तो कहाँ रहते हैं ये देखो भाई, ये उत्तर का क्षेत्र या पूरब का क्षेत्र, उत्तर पूरब में रह रहे हैं भाई तमिल। तो 1980 के दशक में क्या हुआ, उत्तर पूर्वी श्रीलंका में, यहां देखें उत्तर पूर्वी श्रीलंका में स्वतंत्र तमिल ईलम बनाने की मांग करी, मतलब अलग से तमिल राज्य बनाने की उनने मांग करी कि हमें हमारा सौंप दो, हम हमारा शासन खुद देखेंगे, सीधी बात, ठीक। फिर उसके बाद सिंहली और तमिलों के बीच टकराव और गृह युद्ध का जन्म हुआ। अब दोनों समुदाय हैं, एक को ज्यादा अधिकार है, एक को है ही नहीं, तो युद्ध तो होगा, गृह युद्ध, यानी कि जब एक देश में ही युद्ध हो रहा है। फिर इस गृह युद्ध के कारण हजारों लोगों का मारा जाना तथा बेघर हो जाना। जो गृह युद्ध हुआ तो उसमें हजारों लोग मारे गए और बेघर भी हो गए। उसके बाद क्या हुआ, युद्ध के कारण देश के सामाजिक, सांस्कृतिक और आर्थिक जीवन में दुष्प्रभाव देखने को मिला। क्या देखने को मिला? देश के सामाजिक, सांस्कृतिक और आर्थिक जीवन में दुष्प्रभाव यानी कि बुरा प्रभाव देखने को मिला। अगर श्रीलंका की सरकार 1956 में ही, जब श्रीलंका की सरकार ने 1956 में एक कानून पास किया था तभी बराबर अधिकार दे देती, तो क्या इस तरीके का गृह युद्ध होता? नहीं होता। सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक रूप से लोगों को परेशानी झेलनी पड़ती? नहीं झेलनी पड़ती। सभी स्वतंत्र रूप से अपने अपने अधिकारों के साथ रहते। लेकिन वहां की सरकार ने सिर्फ एक समुदाय के लिए, जो बहुसंख्यक समुदाय था, उन्हीं को सारे अधिकार सौंप दिए, अल्पसंख्यक समुदाय से सारी चीजें छीन ली गई। तो गृह युद्ध होना स्वाभाविक था। तो श्रीलंका में बहुसंख्यकवाद क्या था और उसके प्रभाव क्या नजर आते हैं वो हमने देखे। क्लियर? चलिए चलते हैं आगे।
क्वेश्चन नंबर 19 है अब क्या है? श्रीलंका तथा बेल्जियम की कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? जो श्रीलंका और बेल्जियम की कहानी हमने जानी है उससे क्या शिक्षा मिलती है, तो चलिए देख लेते हैं। देखें भाई, श्रीलंका तथा बेल्जियम की कहानी से हमें कुछ इस प्रकार की शिक्षा मिलती है, जैसे कि बेल्जियम के नेताओं को लगा कि विभिन्न समुदाय और क्षेत्र की भावनाओं का आदर करने पर ही देश की एकता संभव है। बेल्जियम ने क्या किया था, जो डच भाषा और फ्रेंच भाषा को बोलने वाले लोग रहते थे उनके बीच बराबर सत्ता का बंटवारा कर दिया, क्योंकि वहां के नेताओं को लगा कि हम बराबरी से सबको सबके अधिकार देंगे, ठीक है, जितने भी समुदाय हैं या क्षेत्र हैं सबकी भावनाओं का आदर करेंगे, सम्मान करेंगे, तभी देश की एकता संभव है। क्लियर? तो उन्होंने ऐसा किया भी। फिर इस एहसास के चलते दोनों पक्ष सत्ता में साझेदारी करने पर सहमत हो गए, डच और फ्रेंच दोनों, तथा देश में गृह युद्ध की आशंकाओं पर विराम लगा। जो वहां पर भी ऐसी सिचुएशन बन रही थी कि हो सकता है बेल्जियम में भी गृह युद्ध हो जाए, लेकिन नहीं हो पाया। क्यों? क्योंकि वहां की सरकार ने समझदारी से निर्णय ले लिया, ठीक है, और देश का विभाजन होने से रह गया, देश विभाजित नहीं हो पाया, देश बच गया। अब श्रीलंका से क्या पता चलता है? श्रीलंका ने तो बेल्जियम के जैसा नहीं किया था। श्रीलंका के उदाहरण से यह पता चलता है कि अगर बहुसंख्यक समुदाय, क्योंकि वहां पर सिंहली बहुसंख्यक समुदाय था, तो बहुसंख्यक समुदाय दूसरों पर प्रभुत्व कायम करने, दूसरों पर प्रभुत्व यानी कि अधिकार कायम करने तथा सत्ता में उनको हिस्सेदारी ना बनाने का फैसला करता है, तो इससे देश की एकता संकट में पड़ सकती है, जो कि श्रीलंका में हुआ था और श्रीलंका में गृह युद्ध भी हुआ था, क्योंकि सत्ता का बंटवारा सिंहली और तमिल में बराबर से नहीं किया गया था। क्लियर? चलिए अब है आखिरी सवाल, बीसवां सवाल, ध्यान से सुनिएगा। लोकतंत्र में, ध्यान से सुनना, लोकतंत्र में नियंत्रण और संतुलन की व्यवस्था से आप क्या समझते हैं? डेमोक्रेसी में अगर कंट्रोल और बैलेंस का सिस्टम चलाया जाए तो क्या होगा? ठीक, चलिए देखें। तो देखें, सरकार के तीन अंग हैं। क्षैतिज वितरण की हम बात करें तो विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। तो लोकतंत्र में सरकार के विभिन्न अंगों जैसे विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच सत्ता की साझेदारी होती है। किस किस के बीच में? विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच सत्ता की साझेदारी होती है। सरकार के विभिन्न अंग एक ही स्तर पर रहकर अपना कार्य करते हैं, विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका, ठीक है। क्षैतिज वितरण जो है वो एक ही स्तर पर काम करता है।
क्लियर? ठीक है, तो एक ही स्तर पर रहकर अपनी शक्ति का प्रयोग करते हैं। शक्तियां सबके पास हैं, चाहे वो विधायिका हो, कार्यपालिका हो या न्यायपालिका हो, सबके पास अपनी अपनी शक्तियां हैं। ठीक है, ठीक है, तो एक स्तर पर रहते हैं, कोई किसी के अंडर में नहीं है, लेकिन कंट्रोल सबका सब पर है। ठीक है, और कोई भी एक अंग सत्ता का असीमित उपयोग नहीं कर सकता। क्या पूछा है? नियंत्रण और संतुलन। संतुलन कैसे कि एक ही स्तर पर है और एक ही स्तर पर रह के एक दूसरे पर नियंत्रण है। ऐसा नहीं कि एक स्तर सिर्फ दूसरे स्तर पर नियंत्रण लगाए, तीनों स्तर एक दूसरे पर नियंत्रण लगाए हुए हैं। ठीक है, तो कोई भी एक अंग सत्ता का असीमित उपयोग नहीं कर सकता कि उसके पास पावर है, सत्ता है, तो अनाप शनाप कैसे भी हम उसका यूज करें। ठीक है, क्यों? क्योंकि एक, एक अंग जो है दूसरे अंग पर किसी ना किसी तरीके से नियंत्रण लगाए है। ठीक, फिर हर अंग दूसरे अंग पर अंकुश रखता है। इससे विभिन्न संस्थाओं के बीच सत्ता का संतुलन बना रहता है, बैलेंस बना रहता है। उदाहरण के लिए मंत्री विधायिका के प्रति उत्तरदायी होते हैं। बिल्कुल, जितना भी, जितने भी मंत्री होते, जितने भी मिनिस्टर होते हैं, किसके प्रति रिस्पॉन्सिबल होते हैं? विधायिका के प्रति रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ऑल राइट, क्लियर हो गई बात। तो नियंत्रण और संतुलन कैसे काम करता है लोकतंत्र में? सत्ता के समान वितरण यानी कि साझेदारी या power sharing के माध्यम से। ऑल राइट, क्लियर यहां तक की बात? यहां तक किसी को कोई डाउट, क्वेश्चन, समस्या जल्दी से कमेंट करके बताइए अगर कोई भी बात हो। क्या कहते हो? सारे क्वेश्चन क्लियर? 20 क्वेश्चन अपन ने कर लिया भाई साहब। कितने? 20 क्वेश्चन हम कर चुके हैं। अगला एक और पॉइंट है इसी में, न्यायपालिका की नियुक्ति कार्यपालिका करती है। कैसे करती है? जैसे कि राष्ट्रपति के पास अधिकार होता है भारत के मुख्य न्यायाधीश को नियुक्त करने का, ठीक है, परंतु न्यायपालिका ही कार्यपालिका तथा विधायिका द्वारा बनाए गए कानूनों पर अंकुश रखती है। न्यायपालिका की नियुक्ति कौन कर रहा है? एग्जीक्यूटिव बॉडी यानी कि कार्यपालिका, ठीक है। कौन कर रहा है न्यायपालिका की नियुक्ति? कार्यपालिका कर रही है। और न्यायपालिका ही कार्यपालिका और विधायिका द्वारा बनाए गए कानूनों पर अंकुश रखती है कि इनने इनने जो कानून बनाए हैं, अगर इनमें कोई विवाद उत्पन्न होता है तो भाई हम खड़े हैं, निपटारा हम करेंगे, ठीक है। और इस व्यवस्था को क्या कहते हैं? नियंत्रण और संतुलन की, कि सभी मिलजुल कर काम कर रहे हैं, सभी स्तर एक दूसरे पर नियंत्रण भी बनाए हुए हैं। तो क्लियर हो गई बात कि भारत में किस तरीके से लोकतंत्र के माध्यम से नियंत्रण और संतुलन के द्वारा सत्ता की साझेदारी के स्वरूप को अपनाया गया है।
क्लियर है बात? नियंत्रण संतुलन लोकतंत्र में कैसे स्थापित होता है? ऑल राइट, चलिए तो इसी के साथ आज के सेशन का होता है दी एंड। जल्दी ही मिलते हैं अगले सेशन में। तो ये चैप्टर कितना हो गया भाई? चैप्टर खत्म, एनसीईआरटी सॉल्यूशन खत्म, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन खत्म, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन खत्म। बचा क्या? सीसीआर, कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, यानी कि वन शॉट रिवीजन। बहुत जल्दी आपको वो भी करा दिया जाएगा। उसके पहले नोटिफिकेशन के बेल आइकन को आप प्रेस कर दें ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड होता है आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। ऑल राइट, तो अगर आप हमारे डेली के लाइव लेसन और रिकॉर्डेड लेसन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध हैं मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। जी हाँ, मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे top courses Hindi medium, English medium दोनों में उपलब्ध हैं। cbse बोर्ड के साथ साथ Delhi board, bihar board, UP board, mp board, Rajasthan board के सिलेबस को भी कंप्लीट कराया जाता है और उन सारे स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है जहां पर एनसीईआरटी का पैटर्न फॉलो होता है, क्योंकि हम पढ़ाते हैं आपको एनसीईआरटी से। कई सारे स्पेशल कोर्सेज भी हमारे पास हैं, वैदिक maths, crash course, spoken English और इतने सारे कोर्सेज एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ एकदम फ्री में उपलब्ध कराए जाते हैं। मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें वहां भी फॉलो कर सकते हैं, वहां से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.